एमपी के गुना कुम्भराज तहसील के ग्राम पंचैद भमावद की पठार पर रहने वाले कंजर समाज की एक दिल दहला देन वाली घटना नज़रा रही है कि चोहान कंजर नाम का ये व्यक्ति मीडिया के माध्यम से इस पर हो रहे अत्याचार को बता रहा है इस युवक का कहना है कि इस व्यक्ति के चार लड़कियां थी जिनको राजिस्थान छबडा के कंजर समाज के लोग जबरन घर से जबरदस्ती उठा कर ले गए कुम्भराज उठाने में जब ये व्यक्ति जाता है तो वहाँ इसकी कोई सुनवाई नहीं होती है एक तरफ प्रदेश की सरकार इन आदिवासी लोगों की बेटियों को बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा दे रही है तो दूसरी तरफ इन गरीबों पर अत्याचार हो रहे रुखने का नाम नहीं ले रहे है आपको सीधे चले आपको मासूम व्यक्ति की गुहार सुनाते हैं कि वह सरकार से किस तरह मदद की मांग कर रहा है कि याए मारके नहीं अपन जान से फैंक दियों है और अपन है ये लड़किन के जवाबदार बन जाएंगे कम हुआ के खाएंगे नचाएंगे गमाएंगे बेच के खाएंगे ये शारी बात की उनकी योजना है कि यह काम ढंडा करवारी you राब दिन्चोरिस गंट ओ वो साल डेव साल से पकड़ के लिए और अब ने आवे अब दिया आवे आवे दिन दिया कमरा तने में आदिव आभी दिया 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 त्याई साब के पाश में गए 2-3-4 मेरे मेरे से रुपिया मांगे सच्चे जूपे पकड़ के केस लगावे बंद करवा दिया विजेपूर ठाने में और अपने कैनाओं से सारी मुझे बहुते ही परिशानी है सरकार भगवान हजूर मेरी सुनवाई करो मेरी कोई काई से लगाके और काई तक कोई सुनवाई नहीं कर रही जहां देके हुआ रुपिया पैसा माया धनमान थे अब मैं धन कहां से किसकी चोरी तकीती करके लाके लेंगा तो हकीकत मैं आतमा से के रहे हूं मेरी चार बच्ची आना से ही और पकड़ के जल्दी लेके आओ जहां भी काई हो वहाँ से चबडा कंजर ले गए शंकरकालो नीची बेच के खारे कम बता करवारें उनसे माल ठोके राकरें उनको बिशवाश देके उनकी बना रखिया उनने दरा रखी किसी को कुछ मत कहना पुलिस को मत बताना कोई भी आई जाई तो हमारे बियान करना उनकी बियान मत करना ऐसी योजना बना के धरकी एक डेड़ दो साल से मेरी कोई सुनवाई नहीं है करजा मांगते हैं वे मेरे से करजे का नहीं लेकर नहीं चले गई हुए रहने वाले कहा गए वो छबड़ा संकर कालों नी राजिस्तान चबड़ा बहले भागा दी मेरी उन्हों ने अर्बाद में लड़की पकड़ ली देखती रहिए डीबी भारती समचार नजर हर खबर पर